मैं डॉक्टर धर्मेंद्र मिश्रा आपका आपके ही चैनल BRD smart study में स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आप सोच रहे होंगे कि मैंने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि ये BRD smart study चैनल सभी प्रतियोगी छात्र छात्राओं को पूर्ण रूप से समर्पित है और मैं तो एक माध्यम हूँ। मैं आप सभी प्रतियोगी छात्र छात्राओं को एक ऐसी अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराऊंगा जो कि आप लोगों के सिलेक्शन में मील का पत्थर साबित हो। उसी के तहत मैं आज आप लोगों के सामने एक सामान्य विज्ञान से संबंधित टॉपिक लेके आया हूँ, फफूंद जनित रोग, फफूंद, फंगल, कवक। इस पर आधारित प्रश्न जो हैं वो परीक्षाओं में अवश्य पूछे जाते हैं और जिनका विवरण इस प्रकार है कि फफूंद से होने वाले रोग दमा, गंजापन, दाद, एथलीट फुट और खाज। इस पर जो दमा है वो एस्परजिलस फ्यूमिगेटम नामक कवक से होता है। दमा में जो फेफड़े की कोशिकाएं होती हैं वो सभी कोशिकाएं संक्रमित हो जाती हैं इस कवक की वजह से। गंजापन बालों में प्रभावित, बालों को प्रभावित करता है और टीनिया कोपिटस नामक कवक से होता है। इसमें बाल की कोशिकाएं जो होती हैं वो प्रभावित हो जाती हैं और बाल गिरने लगते हैं और गंजापन आ जाता है। इसके लिए विशेष रूप से बिटनोबिट एन, बिटनोबिट एन का प्रयोग करना उचित होता है। दाद ये टाइकोफाइटॉन नामक कवक से होता है। दाद को रिंग वर्म भी बोला जाता है। दाद में एक रिंग वर्म इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक ये सर्किल बनता है और यहाँ पर छोटे-छोटे ये दाने होते हैं। इन दानों की वजह से इसे रिंग वर्म भी कहा जाता है। इसको, इसके लिए एक दवा होती है रिंग रिंग, रिंग रिंग का प्रयोग करते हैं। Athlete foot, athlete foot trichophyton से होता है, इस कवक से होता है। टाइकोफोटोन फाइटॉन ये एथलीट फुट पैरों को प्रभावित करता है विशेष रूप से और मिट्टी के द्वारा इसका संक्रमण होता है। खाज एस्केरस स्केबीज नामक, अ, कवक से होता है। खाज में त्वचा सूखी हो जाती है, सफ़ेद हो जाती है और काफ़ी खुजली होती है। ये था विवरण फफूंद से होने वाले रोगों के बारे में। इसमें एथलीट फुट पर क्वेश्चन परीक्षा में अवश्य पूछा जाता है।
अब मैं आपको कुछ protozoa से संबंधित बीमारियों के बारे में बताने जा रहा हूं, जिनका विवरण इस प्रकार है। Protozoa से होने वाले जो रोग हैं उसमें निद्रा रोग, पेचिस, मलेरिया, पायरिया और कालाजार। निद्रा रोग टाइपेनोसोमा नामक protozoa से होता है। इसकी वाहक सीसी मक्खी होती है। पेचिस एंटअमीबा हिस्टोलिटिका नामक protozoa से होता है। पेचिस में व्यक्ति की आंतें जो होती हैं वो प्रभावित हो जाती हैं। मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक protozoa से होती है, होता है। इसके वाहक मादा एनोफिलीज होता है। चूंकि यहाँ पर एक रोचक जानकारी ये है कि मादा एनोफिलीज व्यक्ति का रक्त चूसता है, जबकि नर एनोफिलीज जो है वो फूलों का रस चूसता है। ये एक रोचक तथ्य है। पायरिया दांतों को, मसूड़ों को प्रभावित करता है और ये एंटअमीबा जिंजिवेलिस नामक protozoa से होता है। पायरिया में व्यक्ति के मसूड़े से ब्लड आने लगता है, मवाद आने लगती है और व्यक्ति के मसूड़े कमज़ोर हो जाते हैं। कालाजार लीशमैनिया डोनोवानी नामक protozoa से होता है। इसकी वाहक बालू मक्खी होती है। बालू मक्खी के कारण कालाजार नामक रोग होता है। इसमें तेज बुखार आता है। इस तरीके से मैंने फफूंद के बारे में और protozoa से होने वाली बीमारियों के बारे में आपको एक संक्षिप्त जानकारी दी। आने वाले वीडियो में मैं आपको और कुछ रोचक जानकारी दूंगा जो कि आपके आने वाली परीक्षाओं RO/ARO, uppcs के लिए मील का पत्थर साबित होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.